इससे पहले वीडियो में हमने बात की थी क्वेश्चन नंबर वन टू सिक्स, जिसको हमने फिनिश किया था वन टू सिक्स, और हमने ये कुछ प्रॉपर्टियाँ भी सीखी कॉम्प्लीमेंट एंगल और सप्लीमेंट एंगल की। और क्वेश्चन नंबर सिक्स तक हमने क्वेश्चन वन से लेकर सिक्स तक हमने फिनिश किए थे, और उसमें हमने सीखा था कि एक स्ट्रेट लाइन पे बने एंगल जो होते हैं हमारे वन एट्टी के इक्वल में होते हैं। तो उसी के बेसिस पे आज हमारा एक्सरसाइज थर्टीन को हम फिनिश करेंगे इस वीडियो में, और क्वेश्चन नंबर सेवन से स्टार्ट करेंगे हम। तो क्वेश्चन नंबर वन सेवन में उसने दिया in the given figure A O B is a straight line and ray O C is stand on it, और ओ सी एक स्टैंड है इसी के ऊपर है, ए ओ बी के ऊपर लाइन के ऊपर। उसमें से उसने बोला है कि ए ओ सी का वैल्यू दिया गया है, ए ओ सी का वैल्यू इतना दिया गया है, बी ओ सी का वैल्यू इतना दिया गया है, तो find the value of X and find the value of A O C and B O C. जो चीज़ हमें उसने पूछी है वही चीज़ हमें निकालनी है। तो सबसे पहले हमने एक फिगर बना लेंगे, फिगर हमने बना रखा है, उसने जो चीज़ गिवन दी गई है वो चीज़ भी लिख लेते हैं। उसने ये बोला है कि क्वेश्चन नंबर में दिया गया है हमारा ए ओ सी का वैल्यू दिया है टू एक्स माइनस टेन, और उसने बोला है एंगल बी ओ सी का जो वैल्यू दिया है थ्री एक्स प्लस ट्वेंटी। उसने बोला है find the value of X, एक तो एक्स का वैल्यू निकालना है, इनको सॉल्व करेंगे, एक्स का वैल्यू निकालेंगे, then ए ओ सी का भी वैल्यू निकालना है एंड बी ओ सी का भी वैल्यू हमें निकालना है। अब एक चीज़ उसने कहा है कि A O B is a straight line, हमने कंडीशन लिख ली, ए ओ बी हमारा कैसा स्ट्रेट लाइन है, तो इसका मीन्स तो हम सीधा सीधा जानते हैं कि एक स्ट्रेट लाइन जो होती है उसके ऊपर जितने भी एंगल बने होते हैं वो सभी 180 के इक्वल होते हैं। A O C plus B O C is equal to one eighty. A O C का वैल्यू है टू एक्स माइनस टेन, इसका वैल्यू पुट कर लिया। बी ओ सी का वैल्यू है मेरा थ्री एक्स प्लस ट्वेंटी, इसका भी वैल्यू पुट कर लिया वन एट्टी इक्वल में। Two x, three x, five x, ten से ट्वेंटी, टेन प्लस का one eighty, five x minus one eighty minus ten, यहाँ से आ गया मेरा वन सेवेंटी। यहाँ से मैं इसको कट कर दूंगा तो मेरा x का वैल्यू हो जाएगा फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फोर जा ट्वेंटी, x का वैल्यू आ गया मेरा थर्टी फोर। अभी मैं यहाँ पर अगर ख़त्म करके जाता हूँ तो मेरा x का वैल्यू तो आ गया, लेकिन ए ओ सी और बी ओ सी का वैल्यू, ए ओ सी और बी ओ सी का वैल्यू नहीं आया, तो मुझे ए ओ सी और बी ओ सी का भी वैल्यू फाइंड करना है। तो जब मैं ए ओ सी का वैल्यू निकालूंगा तो उसका जो एंगल है उसी में मैं पुट कर दूंगा two x minus ten, two multiply thirty four minus ten, यहाँ से हो गया मेरा ये सिक्सटी एट।
माइनस टेन, इसका मीन्स हो गया एक एंगल आ गया मेरा फिफ्टी एट, ए ओ सी का वैल्यू मेरा आ गया फिफ्टी एट। अब बात आती है बी ओ सी की वैल्यू की। बी ओ सी का जो वैल्यू है वो हो गया मेरा थ्री, एक्स का वैल्यू मैं पुट कर लेता हूँ, एक्स का वैल्यू है मेरा थर्टी फोर माइनस टेन, यहाँ से मैं इसका इसमें मल्टीप्लाई कर दूंगा, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व कैरी वन, थ्री थ्री ज़ा नाइन और वन टेन, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री थ्री ज़ा नाइन और वन टेन, वन हंड्रेड, और यहाँ से सॉरी प्लस ट्वेंटी है ये, यहाँ से प्लस ट्वेंटी है, तो ये मेरा ट्वेंटी ऐड हो जाएगा इसमें, तो ये हो जाएगा मेरा वन हंड्रेड ट्वेंटी टू डिग्री। तो यहाँ से मेरा बी ओ सी का भी आंसर आ जाएगा आसानी से, और काफ़ी इजीली से हमने दोनों का वैल्यू फाइंड कर लिया। अगर आप एक्स का वैल्यू अगर फाइंड करके जाते हो और इन दोनों की वैल्यू में पुट नहीं करते हो इसमें और इसमें, ए ओ सी और बी ओ सी में अगर पुट नहीं करते हो तो आपका क्वेश्चन जो है आंसर आपका अधूरा माना जाएगा। आपका कंप्लीट आंसर तभी होगा जब आप इसको पुट करोगे, इसको फाइंड करोगे और इसको फाइंड करोगे, तभी आपका क्वेश्चन कंप्लीट माना जाएगा। अभी बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। क्वेश्चन नंबर एट उस टाइप का क्वेश्चन है जो कि मैं आपको समझा चुका था शुरुआत में कि अगर आपकी एक स्ट्रेट लाइन पे दो एंगल बने या दो से ज़्यादा एंगल बने तो भी उनका सम जो है वन एट्टी के इक्वल होता है। तो उसी टाइप का आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट। उसने इसमें दिया गया है कि एक angle A O C, A O C का value sixty five, B O D seventy दिया है, सी ओ डी का वैल्यू फाइंड करना है। तो इसका मीन्स ये ए ओ बी हमारा एक स्ट्रेट लाइन है, तो ईजीली हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो हमने यहाँ से पहले हमने एक फिगर बनाएंगे। सबसे पहले इस टाइप के क्वेश्चन के लिए फिगर कंपलसरी होता है, तो फिगर आपको बनाना है। ए ओ सी का वैल्यू दिया है, बी ओ डी का वैल्यू दिया है, सी ओ डी का वैल्यू हमें फाइंड करना है। तो हम जानते हैं कि A O B is a straight line, इसके अंदर जितने भी एंगल बने हैं उन सबका जो सम है हमारा वो होगा हमारा वन एट्टी के इक्वल, वन एट्टी के इक्वल कर दिया। अभी हमें क्या करना है, वैल्यू पुट करना है, sixty five plus seventy plus x is equal to one eighty. X का वैल्यू मैंने इन दोनों को ऐड कर देना है और इधर लेके आना है मुझे। चलिए मैं एक ही स्टेप में इसको स्किप कर दे रहा हूँ, नहीं कर रहा मैं, कन्फ्यूजन रहेगा आपको। X equal to one eighty minus one thirty five is equal to forty five. यहाँ से आपने देखा कि ईजीली हमने वैल्यू पुट किया, वैल्यू पुट कर दिया इनका, और यहाँ से वैल्यू पुट करने के बाद इन दोनों को ऐड किया। एक्स का वैल्यू हमें फाइंड करना था तो वन थर्टी फाइव को इधर लेके गए और यहाँ से इसको वन एट्टी में से माइनस कर दिया, एक्स का वैल्यू हमारा आ गया। और सी ओ डी का यही वैल्यू था, सी ओ डी की जो वैल्यू थी हमारी क्या थी, C O D is equal to x. तो यहाँ से सी ओ डी का वैल्यू आ जाएगा C O D is equal to forty five degree, ये हमारा आंसर आ जाएगा। तो यहाँ से आपको कोई डाउट वाली बात नहीं है। अभी बात कर लेते हैं हम क्वेश्चन नंबर नाइन की।
क्वेश्चन नंबर नाइन जो है आपका थोड़ा डिफरेंट टाइप क्वेश्चन है, तो पहले समझेंगे इसको। In the given figure two straight line, two straight line दी गई हैं जो एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही हैं। सी डी इंटरसेक्ट कर रही है ए बी को, ए बी इंटरसेक्ट कर रही है सी डी को एट ओ। उसने कहा ए ओ सी का वैल्यू, ए ओ सी का वैल्यू उसने दिया गया है, ये आया है हमारा। Find the measure of each of the angle A O D, A O D इसका वैल्यू निकालना है हमें, B O D, B O D इसका वैल्यू निकालना है हमें, सी ओ डी इसका भी वैल्यू निकालना है। तो चलिए हम क्वेश्चन को करते हैं। यहाँ से हमें एक चीज़ नज़र आ रही है कि ये वाली जो लाइन है हमारी एक स्ट्रेट लाइन है, ये वाली भी एक हमारी स्ट्रेट लाइन है। तो यहाँ से हम एक चीज़ जानते हैं कि अगर हम ये कहें A O B is a straight line, A O B is a straight line, तो हम यहाँ से कहते हैं A O B is a straight line. तो यहाँ से क्या होगा, ए ओ बी अगर हमारी स्ट्रेट लाइन हो जाती है तो इसका मीन्स ये है कि angle A O C plus angle B O C, angle A O C B O C की वैल्यू जो है वो 180 के इक्वल हो जाएगी। ए ओ सी का उसने वैल्यू दिया है 42 डिग्री, तो बी ओ सी का वैल्यू यहाँ से आ जाएगा मेरा 180 में से इसको माइनस कर देंगे, 180 माइनस 42 8 7 4 3 138, ये आ गया हमारा वैल्यू आ गया इसका। इसमें से मैंने दोनों को पुट कर दिया, इन दोनों को ऐड कर दिया, 180 आ गया। इसका वैल्यू जो है वो मेरा 42 है, इन दोनों का जो प्लस किया इसको इधर लेके आया, इसमें से माइनस किया, ये मेरा आ गया, ये मेरा आ गया बी ओ सी का वैल्यू, मतलब बी ओ सी कह दो या सी ओ बी कह दो, इसका वैल्यू मेरा क्लियर हो गया। इस एंगल को हम बी ओ सी कहें या सी ओ बी कहें, एक ही एक ही बात है इसका, इसमें कोई दोहराए वाली बात नहीं है। अब बात करते हैं इसको निकालने का, दो मेथड है बी ओ डी को निकालने के लिए। एक तो हमारा वर्टिकली अपोजिट वाली कंडीशन लगा सकते हैं हम, वर्टिकली अपोजिट वाली नहीं लगाना चाह रहे हो आप तो एक इस तरह से भी कर सकते हो इससे। तो हमें जब प्रॉपर्टी पता है तो हम प्रॉपर्टी का यूज़ करेंगे, तो सेकंड प्रॉपर्टी हमारी यूज़ होगी, यहाँ से हम प्रॉपर्टी के बेसिस पे ही करेंगे इसको। यहाँ से हम जानते हैं कि A O C, angle A O C is equal to A O C जो है वर्टिकली अपोजिट है वी ओ डी के, वी ओ डी, और जब भी हम कंडीशन लगाएंगे तब हमें यहाँ लिखना पड़ेगा ये किसके है, वर्टिकली अपोजिट, और वर्टिकल अपोजिट जो एंगल जो होते हैं वो आपस में इक्वल होते हैं, वर्टिकली अपोजिट हो गया ये। तो इसका मीन्स ए ओ सी का जो वैल्यू है 42 है, तो मेरा वी ओ डी का भी वैल्यू ऑटोमेटिकली 42 डिग्री हो जाएगा।
बी ओ डी का वैल्यू हो गया। अभी हम फिगर पे आ जाते हैं थोड़ा सा और फिगर से ही समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ से मेरा इस वाले एंगल का मैंने शुरुआत में वैल्यू निकाला था, मेरा कितना आया था 138 आया था इसका वैल्यू। इससे ये वर्टिकली अपोजिट हो गया 42, ये 42 डिग्री है। अब ये वाला एंगल, ये वाला एंगल भी तो आपस में वर्टिकली अपोजिट है, तो इसको भी हम यही कह सकते हैं कि सी ओ बी या B O D is equal to A O D, क्योंकि वर्टिकली अपोजिट एंगल है। तो मैं यहाँ से ये कंडीशन भी यहाँ पे लगा देता हूँ। यहाँ से मैं फिगर पे, फिगर की बेसिस पे लिख लेता हूँ मैं angle B O C is equal to angle A O D, और बी ओ सी की वैल्यू जो थी मेरी, बी ओ सी की वैल्यू कितनी आई है 138, तो ए ओ डी की वैल्यू भी मेरी कितनी आ जाएगी 138 डिग्री। यहाँ पे कंडीशन लिखना कंपलसरी है, कंडीशन आपको लिखना पड़ेगा तभी आपका क्वेश्चन सही होगा, नहीं तो पता कैसे चलेगा कि ये किस कंडीशन के बेसिस पे आ गया, वर्टिकली अपोजिट। और इस तरह से हमारे तीनों एंगल की जो वैल्यू पूछ रहा था 138 हो गई, 42 हो गया एंड 138 हो गया। और इसी के साथ ये क्वेश्चन नंबर 9 फिनिश हो जाएगा आपका। अब बात करते हैं इसके सेकंड लास्ट क्वेश्चन, टेंथ वाले क्वेश्चन की। सेकंड टेंथ वाले क्वेश्चन में भी उसने तीन चीज़ें पूछी हैं। <clears throat> उसने कहा है in the given figure two straight line P Q and R S intersect at O, ये भी दिया है। P O S, P O S उसने इसका वैल्यू दिया है 114, यहाँ पे उसने इसका वैल्यू दे दिया, पी ओ एस का वैल्यू दे दिया 114। और पी ओ आर, ये एक पी ओ आर का वैल्यू निकालना है, उसमें आपको P O, P O R इसका वैल्यू निकालना है। तो ये आपको स्ट्रेट लाइन दिख रही है, इन दोनों को ऐड कर देंगे, यहाँ से इसका वैल्यू आ जाएगा। एक पूछ रहा है R O Q, same to same जो क्वेश्चन हमने नाइन्थ वाला किया था सेम क्वेश्चन हमारा टेंथ वाला है। तो हम इस क्वेश्चन को भी ख़त्म करते हैं, फिनिश करते हैं और एक्सरसाइज को। चलिए तो क्वेश्चन नंबर टेन को स्टार्ट करते हैं। और उसने यहाँ पे बोला था कि हमारे पास दो स्ट्रेट लाइन है, दो स्ट्रेट लाइन दी गई हैं, तो यहाँ से हमें इसका वैल्यू दिया गया है, पी ओ एस का वैल्यू उसने दिया है 114। अब इसके साथ हम इस वाले एंगल को भी लगा के, प्रॉपर्टी को लगा के भी कर सकते हैं और इस वाली स्ट्रेट लाइन को भी। यहाँ पे हमें दो स्ट्रेट लाइन दिख रही हैं, आर ओ एस भी स्ट्रेट लाइन है, पी ओ क्यू भी स्ट्रेट लाइन है। तो किसी भी स्ट्रेट लाइन को लीजिए और इसको सॉल्व करते हैं। तो मैं सबसे पहले इसको ले ले रहा हूँ, किसी को भी ले लीजिए, वो तो एक ही बात आएगी। मैंने ले लिया R O S is a straight line. R O S जिस स्ट्रेट लाइन को लेंगे उसको लिखना पड़ेगा, R O S is a straight line.
अब जिस स्ट्रेट लाइन को हमने लिया है उसी के एंगल को हमें लेना पड़ेगा। R O P, R O P plus P O S equal to one eighty. यहाँ से पी ओ एस का वैल्यू है मेरा one hundred fourteen, one eighty, one eighty minus one hundred fourteen. यहाँ से मेरा आर ओ एस ऐसे ही चलता रहेगा, R O P, sorry R O P plus R O P, और इसमें से इसको माइनस कर दूंगा मेरा सिक्स, यहाँ से सेवन वन सिक्स और ये मेरा जीरो सिक्सटी सिक्स आ गया आर ओ पी का वैल्यू। तो मेरा पहला वाला आर ओ पी कहो, इसको आर ओ पी कहो या पी ओ आर कहो, इसका वैल्यू आ गया मेरा सिक्सटी सिक्स, पहला आंसर मेरा आ गया। अभी मैंने आपको एक प्रॉपर्टी बताई थी, ये वाला मेरा सिक्सटी सिक्स का है तो ये वाला वर्टिकली अपोजिट की कंडीशन के बेसिस पे ये भी मेरा सिक्सटी सिक्स का हो जाएगा। ये मेरा वन हंड्रेड फोर्टीन का है तो वर्टिकली अपोजिट के बेसिस पे ये भी मेरा वन हंड्रेड फोर्टीन का हो जाएगा। तो भी बस अब लिखना है और ख़त्म करना है क्वेश्चन को। हमें एक चीज़ दिख रही है फिगर में, फिगर में ही देख लेते हैं। R O P, P O R कहो या कुछ भी कहो, पी ओ आर या आर ओ पी कह लो या कुछ भी कह लो, P O R is equal to P O R, देखिए फिगर में देखिए पी ओ आर किसके इक्वल में है, R O Q O S के इक्वल में है, या एस ओ क्यू कहो या क्यू ओ एस कहो एक ही बात है। क्यू ओ एस कंडीशन लिख देंगे हम वर्टिकली अपोजिट, वर्टिकली अपोजिट लिख दिया हमने। यहाँ से इसका वैल्यू दिया था हमारा सिक्सटी सिक्स, तो इसका मीन्स क्यू ओ एस का वैल्यू आ गया हमारा, क्यू ओ एस का वैल्यू आ जाएगा हमारा सिक्सटी सिक्स। अभी लास्ट क्वेश्चन और है इसका, देखिए इसमें हम फिगर में देख लेते हैं पहले। पी ओ एस का वैल्यू इसके वर्टिकली अपोजिट हो जाएगा, तो यहाँ से मैं लिख सकता हूँ कि पी ओ एस का जो वैल्यू है P O S is equal to Q O R, और ये भी कैसे हैं आपके वर्टिकली अपोजिट हैं, वर्टिकली अपोजिट कंडीशन लिख दी। पी ओ एस की वैल्यू है हमारी वन हंड्रेड फोर्टीन, तो क्यू ओ एस का वैल्यू भी, क्यू ओ आर का वैल्यू भी आ जाएगा मेरा। यहाँ से देखो फिगर में इस क्यू ओ आर का वैल्यू भी मेरा, क्यू ओ आर का जो वैल्यू है वो भी मेरा वन हंड्रेड फोर्टीन हो जाएगा। तो यहाँ से मेरा क्यू ओ आर का जो वैल्यू है वो हो जाता है मेरा वन हंड्रेड फोर्टीन। क्लियर है? तो यहाँ से मेरा क्वेश्चन नंबर टेन फिनिश हो जाता है। अब बचा है आपका लास्ट क्वेश्चन टेन इलेवन वाला, और इसी के साथ आपका चैप्टर भी फिनिश हो जाएगा। चलिए उसको भी फिनिश करते हैं।
ये इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है आपका 11 वाला। In the given figure A O O B O Q O C O D such that A O B 56, B O C 100 and C O D X and D O A का वैल्यू दिया गया है और उसने एक लास्ट में हिंट दे दिया है उसने the sum of all angle of around a point, यानी एक पॉइंट की कंप्लीट एंगल जो होता है हमारा उसका जो सम है वो 180 के वो सॉरी 360 के इक्वल होता है। तो यहाँ से उसने कंडीशन दे दी। तो हम एक चीज़ जानते हैं कि जो भी हमारा कंप्लीट एंगल बनता है उसके सभी एंगल, इसमें चार एंगल दिए गए हैं आपके, देखिए A O B, B O C, C O D और डी ए ओ या ए ओ डी। तो इसके सभी एंगल का जो सम है वो 360 के इक्वल है। अगर ये चीज़ हमें पता है तो हमें तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। हम सभी एंगलों को क्या करेंगे, C O D plus D A D O A is equal to 360 degree. यहाँ से मैं वैल्यू पुट कर लेता हूँ, 56 plus B O C 100 plus C O D X and 74 is equal to 360 degree. यहाँ से मैं पहले इनको ऐड कर लेता हूँ। इनको ऐड किया मैंने सभी को, 56 100 156 हो गया, 156 and 74 60 60 and 30 230, 230 degree हो गया मेरा 60 degree. X equal to 360 minus 230, यहाँ से इसको मैं माइनस करूँगा 0 3 1, एक्स का वैल्यू जो है मेरा आ गया 130। और इसी के साथ आपका चैप्टर भी फिनिश हो जाता है और एक्सरसाइज भी फिनिश हो जाती है।